<coughs> अरे मुझे तो इसकी धूल से खांसी आ रही है। <coughs> ओहो बहू, मुझे पहले बता देती। रुक, मैं तेरे ये मुंह पर कपड़ा बांध देती हूँ जिससे तुझे खांसी नहीं आएगी। ये कहकर Ranjana अपनी बहू के मुंह पर कपड़ा बांधने ही वाली होती है कि अचानक से उसे उल्टी आती है और वह उठकर बाथरूम में चली जाती है। अरे बहू, क्या हो गया, तू एकदम से उल्टी क्यों कर रही है? तूने कुछ उल्टा सीधा खाया था क्या? जरूर ये Naveen के काम होंगे, आने दे, मैं उसको अभी बताती हूँ। नहीं नहीं माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं है। पता नहीं दो चार दिन से मेरा उल्टी का जी हो रहा है और चक्कर भी आते हैं, घबराहट भी होती है। क्या सच में? अरे वाह वाह वाह, इसका मतलब तू मुझे दादी बनाने वाली है, इस घर में खुशी आने वाली है। थू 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 थू, नजर ना लगे मेरी तुझे। चल डॉक्टर के पास चलते हैं। ये कहकर Ranjana Supriya को डॉक्टर के पास ले जाती है, जहां वह अपनी खुशखबरी को लेकर कंफर्म हो जाती है और Naveen को खुशखबरी देती है। शाम को आते वक्त Naveen डैडी वाली टी शर्ट पहनकर गुब्बारे और खिलौने ले आता है।
धिकता ना धिकता ना धिकता ना धिकता ना धिकता ना धिकता ना, तुम हो मेरी खुशियों का खजाना, धिकता ना धिकता ना धिकता ना। <laughs> फाइनली मैं पापा और तुम मम्मी और माँ दादी बनने वाली हैं, इस घर में खुशी आ गई।
जी बहू, अब तू कोई काम नहीं करेगी, मैं तेरा बहुत अच्छे से ख्याल रखूंगी। चल तू बैठ जा, मैं तेरे लिए जूस लेकर आती हूँ। मैं तो बहुत खुश हूँ, देख तेरी गोद भराई बहुत अच्छे से करूंगी और तेरे मायके वाले भी। माफ कर दे बहू मुझे। माँ जी कोई बात नहीं, मेरा मायका है ही नहीं तो मैं बुलाऊंगी किसको। आप चिंता मत कीजिए, मुझे बुरा नहीं लगा। तू मुझे पागल समझती है? हाँ, मैं तेरी सास हूँ लेकिन माँ भी हूँ। तुझे ये नहीं समझना चाहिए कि तेरा मायका नहीं है। मैं तेरी सास और माँ दोनों का रोल निभाऊंगी, समझी तू? इसीलिए जो मायके से लड्डू आते हैं ना बेटी के लिए, वो घी के गोंद वाले लड्डू मैं तेरे लिए अपने हाथों से बनाऊंगी।
और मेरे होने वाले बच्चे और पत्नी का जो मन करेगा खाने का, वो मैं उन्हें खिलाऊंगा। सो don't worry Supriya. अरे तुम्हारी आंखों में आंसू क्यों आ गए Supriya?
इसीलिए क्योंकि आप दोनों मुझे इतना प्यार जो करते हो। वो तो हमेशा करेंगे बहू, मैं आती हूँ। Ranjana अपनी बहू के लिए जूस लेकर आती है और उसे पिलाती है। एक हफ्ता बीत जाता है कि उसकी बेटी Kanishka भी घर आकर अपनी माँ के एकदम से गले लग जाती है। अरे Kanishka का तू अचानक से ये सरप्राइज कैसे बेटा? माँ ये तो सिर्फ एक छोटा सरप्राइज था, इससे बड़ा वाला सरप्राइज तो Dev दिखा दीजिए जरा। तभी नंद का पति Dev प्यारी नानी, प्यारे मामा, प्यारी मामी का लेटर तीनों को पकड़ा देते हैं, जिसे देख तीनों बहुत खुश हो जाते हैं।
क्या सच में तुम माँ बनने वाली है और मैं मामा? <laughs> माँ बधाई हो, बधाई हो माँ, आप दादी और नानी एक साथ बनने वाली हैं। ओ बल्ले बल्ले।
अरे वाह, मेरा तो जी ही खुश हो गया। ओ my God, यानी कि मैं मम्मी और बुआ दोनों बनने वाली हूँ। आप लोगों ने मुझे बताया क्यों नहीं कि भाभी, अब तो हम दोनों की प्रेगनेंसी एक साथ होगी और हमारे बच्चे भी एक साथ होंगे। हाँ बिल्कुल, वो अभी अभी हमें खबर मिली थी, एक हफ्ते में भूल ही गए कि आप सब लोगों को खुशियां भी देनी है। बेटा तू यहीं रुक जा, मैं तेरा बहुत ख्याल रखूंगी, तू यहीं पर डिलीवरी करवाना।
अरे माँ जी, आप चिंता क्यों करती हैं? आपकी बेटी को मैं इतने बड़े बैग के साथ इसलिए तो लाया हूँ, अपने पहले बच्चे की डिलीवरी वो मायके में करना चाहती है, जैसे कि हर बेटियां करती हैं। अब ये बहुत आराम से रहेगी ससुराल के काम से फ्री।
अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। काश मेरा भी मायका होता, लेकिन मेरे मम्मी पापा नहीं रहे और भाई बहन कोई था ही नहीं। ये खुशी मुझे कभी नहीं मिल पाएगी। मैं जानती हूँ तुझे क्यों बुरा लग रहा, पर मैंने बोला है ना, मैं हूं ना तेरे साथ हमेशा। आइए दामाद जी बैठ जाइए, मैं कुछ लेकर आती हूँ। अरे माँ जी, आप दीदी और जिया जी के साथ बैठिए, मैं लेकर आती हूँ, थोड़े बहुत काम तो कर सकती हूँ। अच्छा ठीक है। ये कहकर Supriya सबके लिए चाय नाश्ता लेकर आती है, फिर Dev चला जाता है। दिन गुजरते हैं, सास अपनी बहू और बेटी दोनों का ही ख्याल रखती है, लेकिन एक दिन Supriya बेहोश हो जाती है, जिस वजह से डॉक्टर सास को कहती है, देखिए ये इनकी फर्स्ट प्रेगनेंसी है और ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, इसी वजह से आपको अपनी बहू का बहुत ख्याल रखना होगा। अच्छे से टाइम पर खाना पीना, फल, हरी सब्जी, जितना आप उनको ताकत की चीज़ दे सकती हैं दीजिए, क्योंकि नौवें महीने में बहुत ज़रूरी होता है। आप समझती हैं? जी डॉक्टर, मैं अपनी बहू का अच्छे से ख्याल रखूंगी। कमजोरी की वजह से Supriya बेहोश हो जाती है, जिस वजह से Ranjana अपनी बहू का बेटी से भी ज्यादा ख्याल रखती है। धीरे धीरे Kanishka को ये अंतर दिखने लगता है। ऐसे ही एक दिन जब वह सीढ़ी से उतरकर नीचे हॉल में आई थी तो सास उसके सोफे के पीछे दो तकिए और एक पैर के नीचे तकिया लगा देती है, जबकि बेटी भी सीढ़ियों से उतर कर आई थी, वह उसके लिए कोई तकिया नहीं लगाती। बहू, अब तुझे आराम तो मिल रहा है ना ये तकिया लगाकर? हाँ माँ जी, मुझे ऐसे ठीक लग रहा है। माँ को क्या हो गया है? देख रही हूँ कुछ दिनों से भाभी की बहुत ज्यादा केयर कर रही है। मुझे भी तो तकिया लगा सकती थी, मैं भी प्रेग्नेंट हूँ, लेकिन नहीं, सिर्फ भाभी को ही तकिया लगाया है। माँ मेरा कुछ खट्टा खाने का मन कर रहा है, कुछ ले आओ ना अच्छा सा। माँ जी मुझे चटपटा खाने का मन कर रहा है, मेरे लिए भी आप कुछ ले आइए। रुको मैं अभी लाती हूँ। तभी Ranjana बाहर से अपनी बहू के लिए चटपटी आलू की टिक्की लाकर उसको देती है और रसोई में से बेटी को खट्टा मीठा नींबू का अचार देती है। वाह माँ जी, ये गर्मा गर्म चटपटी टिक्की खाकर तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, thank you. अरे बहू, अब तू अपनी माँ को thank you बोलेगी क्या? सच में लगता है मैंने यहाँ आकर गलती कर दी। माँ मेरी माँ है, ना कि मेरी भाभी की। लेकिन माँ को बस भाभी की तकलीफ दिखाई दे रही है, भाभी का ही ख्याल रख रही है। मेरे लिए रसोई से खट्टा मीठा, इतने दिनों का बना अचार और भाभी के लिए बाहर से आलू की टिक्की लाई है। अगर मेरा खट्टा मीठा खाने का मन कर रहा था तो ढोकला भी ला सकती थी, गोलगप्पे भी ला सकती थी, लेकिन नहीं, माँ को मेरी थोड़ी ना फिक्र होगी।
कनिष्का गुस्से का घूंट पीकर रह जाती है। धीरे धीरे दोनों का छठा महीना लग जाता है, जहां दोनों के पैर पर सूजन चढ़ती है। Ranjana अपनी बेटी को दिन भर में एक बार पैरों की मालिश करती है, लेकिन बहू की दो बार मालिश करती है। माँ, आपने ऐसा क्यों किया? भाभी की दो बार मालिश और मेरी एक ही बार। बेटा, बहू थोड़ी कमजोर है और उसके सूजन भी ज्यादा चढ़ी है, डॉक्टर ने ज्यादा ख्याल रखने को कहा है, इसलिए कह रही हूँ। तू तो इतनी ठीक है, अभी इसीलिए एक बार की। <laughs> तू भी ना कुछ भी सोचती है, ये मत सोच कि मैं तेरी भाभी का ज्यादा कर रही हूँ और तेरा कम। <laughs> हाँ दीदी, माँ जी ने बिल्कुल ठीक कहा। ऐसे ही धीरे धीरे नौवां महीना भी लग जाता है। एक दिन सास अपनी बहू को गाजर का हलवा बनाकर खिलाती है और उसके बाद अपनी बेटी को देती है। अपनी बहू को दो लड्डू, लेकिन अपनी बेटी को एक लड्डू देती है। इन सब बातों से भी कनिष्का को बहुत बुरा लग रहा था। और फिर सास अपनी बहू और बेटे की घर में गोद भराई की रस्म करती है, जहां बेटी को तो अपना हार चढ़ा देती है तोहफे में, लेकिन बहू को नया सोने का हार देती है और एक्स्ट्रा कपड़े, साड़ी भी। अरे आज मैं बहुत खुश हूँ, आप लोग मेरी बहू और बेटी दोनों को ही ढेर सारा आशीर्वाद देना और उनके होने वाले बच्चों को भी। मैंने तो अपना तोहफा दे दिया। अरे अब हम भी दे देते हैं, ये ले बहू तेरे लिए मिठाई और बनारसी साड़ी, और कनिष्का बेटी तेरे लिए ये शिफॉन की साड़ी। चलो चलो नाचना गाना शुरू करो। आंखों में सपना, सपने में अपना एक नन्हा सा मेहमा है, रोशन होगा कब वो दीपक सबके दिलों में अरमा है। सच होने वाला है एक सपना, चहकने वाला है घर अंगना, नन्ही सी कदमों की आहट आती है। Ranjana और उसके रिश्तेदार नाच गाकर गोद भराई रस्म कर रहे थे। बहू और बेटी दोनों के ऊपर से पैसे निछावर कर रहे थे। तभी गुस्से से कनिष्का सारा सामान फेंक देती है। बस बहुत हो गया, मुझे नहीं रहना इस गोद भराई की रस्म में अब एक मिनट भी। कनिष्का बेटी, क्या हुआ तुझे? क्या हुआ दी, आपको कुछ चाहिए क्या? कुछ गलती हुई है? आप तो बस चुप ही रहिए, नफरत हो रही है मुझे आपसे। तभी Ranjana बहू को संभालती है। कनिष्का, हाँ हाँ भाभी को संभाल लीजिए, आपको बस उनकी फिक्र है। भाभी आपने मेरी माँ को मुझसे छीन लिया है, और माँ आपको भी बस भाभी की पड़ी है, मेरी नहीं। आप तो मुझे कम प्यार करती हैं, लेकिन आज गोद भराई में सामान भी कम मुझे दिया और भाभी को नया नेकलेस दे दिया, मुझे अपना पुराना दिया। और Sarala आंटी ने सस्ती सी शिफॉन की साड़ी दी है और भाभी को महंगी बनारसी साड़ी। मुझे खट्टा मीठा चाहिए था तो आप गोलगप्पे नहीं लाई, रसोई से बेकार सा अचार दे दिया, लेकिन भाभी के लिए बाहर से टिक्की विक्की ले आई। भाभी की ज्यादा केयर कर रही है, उनको ज्यादा खिला रही है, उन्हें तकिया लगा रही है। मेरा क्या माँ, मेरे मायके आने का क्या फायदा हुआ? अगर ऐसा ही था तो भाभी को मायके भेज देती।
बस कर, बहुत हुआ। तुझे ये पता नहीं है तेरी भाभी का मायका नहीं है? उसको मायके की तरफ से प्यार देना मेरा फर्ज है। मैं कोई जालिम सास नहीं हूँ जो बहू पर अत्याचार करे, इसलिए उसे बहुत प्यार करती हूँ, तुझे भी करती हूँ। मैंने तुम दोनों में से किसी को फर्क नहीं किया। और ख्याल रखने की बात है तो डॉक्टर ने मुझे इसका बहुत ख्याल रखने को कहा था। तेरी भाभी कमजोर है, तू सोचती है मैं तेरे बारे में डॉक्टर से नहीं पूछती? मुझे दोनों की कंडीशन मालूम है, इसलिए दोनों का ऐसा ख्याल रखा है जितना मुझे डॉक्टर ने कहा। पर तूने तो कुछ और ही समझ लिया। मैंने तुझे अपना पुराना हार नहीं दिया, तेरे पापा की निशानी तुझे दी है जो मैं बहू को नहीं दे सकती थी और उसका मायका भी नहीं था, इसलिए मैंने नया हार बनवाया। लेकिन वाह, तूने तो मुझे तौल कर ही रख दिया। तुझे एसिडिटी हो रही थी इसलिए नींबू का अचार दिया, बाहर का नहीं दिया कुछ। तू सोचती तेरी माँ को तेरी फिक्र नहीं, लेकिन तेरी माँ का दिल सब जानता है। माँ, माँ मुझे माफ कर दो, पता नहीं मुझे ये कैसी गलतफहमी हो गई और ऐसा लगने लगा कि आप बस भाभी का ख्याल रखती हैं, मेरा नहीं। मैंने कैसे सोच लिया। भाभी मुझे माफ कर दीजिए, मैंने आपको धक्का भी दे दिया, मैं बहुत बेकार हूँ। कोई बात नहीं दीदी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे नहीं लगी, आप फिक्र मत कीजिए। माँ जी जिस तरह से मेरा ख्याल रख रही थी तो किसी भी बेटी को गलतफहमी हो जाती, और हम दोनों के बीच माफी की कैसी बात। थैंक यू भाभी एंड सॉरी माँ। कनिष्का को अपनी गलती का एहसास होता है और सास दोनों को गले लगा लेती है। बाकी की गोद भराई की रस्म प्यार से हो जाती है और अगले ही हफ्ते दोनों प्यार से बेटे को जन्म देती हैं। इसके बाद Ranjana अपने दोनों बच्चों को एक साथ खिलाकर खूब खूब खुश होती है। दोस्तों, गलतफहमी को सही समय पर ही सुलझा लिया जाए, इसी में ही सबकी भलाई होती है। क्या इससे आप लोग भी सहमत हैं? कमेंट करके जरूर बताएं।